साथियों, एक कहावत होती है इंग्लिश में, कहते हैं कि प्रैक्टिस what you preach. कुछ भी आपने उपदेश देना है तो उससे पहले अपने ऊपर लागू कर लो। अगर आप अपने आप नहीं कर सकते अपने ऊपर लागू तो आपको बोलने का अधिकार भी नहीं है। ऐसा क्यों बोला मैंने? ये कल परसों के जो Vastu वाले आए लड़के, जिन्हें ना तो एक्सपीरियंस, ना जिनके पास क्वालिफिकेशन और ना जिनके पास इसको काम को करने के, Vastu के काम को करने का कोई अनुभव, ना वेदों से कोई दूर दूर तक नाता, उन्होंने ऐसी ऐसी बातें बोल दी। मैं आने वाली वीडियो में सब आपको बताऊंगा क्या क्या गड़बड़ कर रहे हैं और किस तरह से ये लोग अपनी कैसे शब्दावली यूज कर रहे हैं आपके लिए। छोटे छोटे Vastu दोष में कितने गंभीर परिणाम दिखा रहे हैं, मृत्यु हो जाएगी ऐसे भी शब्द यूज कर लेते हैं, इससे भी नहीं बचते। ये अच्छा नहीं है, ऐसा होता भी नहीं है। मेरे पास एक मैसेज आया कमेंट्स में कि सर ब्रह्म स्थान के बारे में किसने ऐसा बोल दिया कि अगर ब्रह्म स्थान के आसपास भी अगर ब्रह्म स्थान के आसपास भी कोई भी दीवार हुई, कोई लकड़ी हुई, कोई चेयर पड़ी हुई, टेबल पड़ी हुई, सीढ़ी हुई, बाथरूम हुआ, दीवार हुई, कुछ भी हुई तो आपके साथ ऐसा हो जाएगा। बड़ा गंभीर शब्द बोला, मैं बोलना नहीं चाहता इस वीडियो में, लेकिन मैंने इसीलिए कहा था कि प्रैक्टिस what you preach. ये जो Vastu वाले कुछ भी बोल डालते हैं, कुछ भी कह डालते हैं, कुछ नहीं जाता इनका, लेकिन डाल देते हैं आपको परेशानी में। ब्रह्मस्थान के बारे में जो बोला गया, आज मैं उस टॉपिक को लूंगा। ब्रह्मस्थान होता क्या है, कैसे निकलता है, कितनी वैल्यू है और कितना सीरियस है और कितना प्रैक्टिकल भी है, ये सब बातें इस वीडियो में बताऊंगा। ये वीडियो आपके लिए बहुत सेंसिटिव होने वाला है, क्योंकि इसमें मैं वो सब कुछ बताऊंगा जिसने आपके माथे में बल डाले हुए हैं।
Doctor Anand Bhardwaj Vastu Shastra के एनसाइक्लोपीडिया।
नमस्कार, हार्दिक अभिनंदन, बहुत बहुत स्वागत आप सबका मेरे इस चैनल पर। साथियों, ब्रह्म स्थान के बारे में तो आपने बहुत सुना होगा। ये जो है ये सेंटर पॉइंट होता है किसी भी भवन का, किसी भी भूखंड का, लेकिन कितना सेंसिटिव होता है और कैसे निकालना चाहिए, इसकी मैंने आपको रेमेडीज तो बहुत बताई है पहले भी, लेकिन फिर से उसी टॉपिक पर आऊंगा कि ये ब्रह्म स्थान है क्या, निकालें कैसे। आज का टॉपिक आप देख रहे हैं कि ब्रह्म स्थान कैसे निकालें। आप देख रहे हैं ब्रह्मस्थान, ब्रह्मस्थान कैसे निकालें। निकालें का मतलब किस तरह से आपको जो है वो कैलकुलेट करना होगा। शास्त्र ये कहते हैं किसी भी भवन का एक बटा नौवां हिस्सा, एक बटा नौ हिस्सा यानी नौवां हिस्सा पूरी लंबाई चौड़ाई का जो सेंटर बनता है वो ब्रह्मस्थान होता है। यानी ये कह लो कि उत्तर से पूरब और पूरब से पश्चिम और पश्चिम से दक्षिण जितनी भी दिशाएं बनेंगी, इन सब दिशाओं का अगर आप सेंटर देख लेते हैं और सेंटर में एक तिहाई जगह को आप अगर इसको ट्रेस कर देते हैं तो बन जाएगा ब्रह्मस्थान, और ब्रह्मस्थान में कुछ भी नहीं होना चाहिए। राजस्थान की जो पुरानी हवेलियां हैं इसका एक बहुत बड़ा उदाहरण है। लेकिन क्या आज के परिवेश में, आज की परिस्थिति में आप क्या सेंटर में एक तिहाई हिस्सा लंबाई का और एक तिहाई हिस्सा चौड़ाई का खाली छोड़ सकते हैं? नहीं छोड़ सकते। वो समय जब बिल्डिंग बनाने का तरीका, बिल्डिंग बायोलॉजी और तरह से काम करती थी, बनाने का रहने का तरीका और तरह से होता था, परिवार और तरह से थे, हमारी सामाजिक नीड्स और तरह से थी, और भवन निर्माण कला जो है अपने हिसाब से चलती थी, उस समय के हिसाब से बहुत सुंदर थी, बहुत अच्छी थी। लेकिन आज समय बदल गया, आज आपको जो है हवेलियां बनती हुई नजर शायद नहीं आएंगी। आइए आगे चलते हैं, मैं आपको बताता हूं ब्रह्मस्थान है क्या, आपने कितना वहम करना है। मैंने आपसे कहा था कि जो वास्तुशास्त्री कल परसों के हैं, अगर आप उनके क्लोज हैं या उनको बुलाते हैं या उनके बहुत नज़दीक हो जाते हैं तो एक काम कर लेना, आप कहना कि मान्यवर हमें आपके ज़रा घर चलना है। ये मत कहना कि ब्रह्मस्थान देखना है, ये कहना कि मुझे आपके घर चलना है और आपके घर जाकर मुझे देखना आपने कौन कौन से कलर, कैसे कैसे, कितना सुंदर आपने घर बनाया हुआ है, किसी भी बहाने से चले जाना। आपको बता दूं एक बात अंदर की, ये जो नई उम्र के हैं, जिनकी उम्र अभी जो है बीस तीस चालीस पैंतालीस तक भी है इवन, ये जो है इनके पास कोई लंबा एक्सपीरियंस नहीं है, जो कल परसों कूद कर अचानक आ गए Vastu में। इन लोगों के अपने घर भी एंटी Vastu बने हुए हैं। पचानवे परसेंट, बड़ा सोच समझ के बोल रहा हूं, पचानवे परसेंट पचानवे परसेंट Vastu कंसल्टेंट के अगर आप घर पहुंच जाएंगे तो आपको एंटी Vastu बना हुआ मिलेगा। ये मैं दावे से कह रहा हूं, चैलेंज के साथ कह रहा हूं, और पचानवे परसेंट भी सोच समझ के बोल रहा हूं, हो सकता है कि अट्ठानवे परसेंट के साथ ये हो। क्यों? क्योंकि इन्होंने जो मकान बनाया था, जिस मकान में रहते हैं, वो मकान जब बनाया तो उस समय पर ये वास्तुशास्त्री नहीं थी। ये दो चार साल में, छः साल में, एक दो घंटे की, चार घंटे की, एक दिन की ट्रेनिंग इन्होंने ली और लगा इनको कि हाँ इसमें तो बड़ा पैसा है, अचानक उछल के Vastu की दुनिया में आ गए पैसा बनाने के लिए। ये वो पंडित जी नहीं है जिनको कि Vastu के बारे में बहुत बड़ा ज्ञान हुआ करता था। पोथी पढ़ी पढ़ी जगमुआ पंडित भया ना कोई, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। अच्छी भाषा बोले, अच्छे शब्द बोले ये लोग, और ऐसे मृत्यु जैसे शब्द यूज ना करें तो ही अच्छा है, क्योंकि मेरी नजर में ये इनका बहुत घटियापन है। अगर मैं ये कहूं कि अगर ऐसे शब्दों का यूज करके लोगों को डरा देना बहुत बड़ी नीचता है, तो भी कोई ये शब्द इतना सख्त नहीं है।
साथियों, मुझे क्रोध तब आता है कि जब ये लोग पैसा बनाने के लिए, पैसा कमाने के लिए, पैसा ऐंठने के लिए, पैसा निकालने के लिए, लोगों के मुंह में पैसा डाल, हाथ डाल के पैसा निकालने के लिए ऐसी ऐसी बातें बोलते हैं, ऐसे शब्द बोलते हैं जो नहीं बोलने चाहिए। इसलिए मुझे क्रोध आता है। होते हैं नेगेटिव फैक्टर होते हैं, मैं भी कहता हूं कि आपके घर में ये चीज़ गलत बनी हुई है, ये नेगेटिव हो, इसको ठीक कर लो, ये सब बातें बोलते हैं। बताना पड़ता है क्लाइंट को कि ये ठीक है, ये गलत है, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, लेकिन ऐसे शब्द यूज करना कि किसी के लिए, किसी के सामने घर के बारे में, जीवन के बारे में, साथियों ये ये अन्याय है। चलते हैं आगे, आपको बताता हूं कि ब्रह्म स्थान जिसके बारे में सवाल इतना बड़ा मुझसे पूछा गया, घबराते हुए किसी ने मुझसे पूछा, डरते हुए। होता क्या है कि आजकल जो भवन बनते हैं, मकान बनते हैं, जो आपके ऑफिस होते हैं, फैक्ट्रियां होती है, जहां भी बनते हैं, उनका जो सेंटर प्लेस होता है, बहुत बार उसको डिफाइन करना, उसको स्पष्ट बता देना ही बहुत मुश्किल होता है। क्यों मुश्किल होता है? क्योंकि इसका पता ही नहीं होता कि इसका जो ब्रह्म स्थान है कहां पर आएगा, किस तरह से आएगा। अब एग्जाम्पल के लिए मान लिया कहीं पर जो है एक ऐसा कोई भूखंड बना हुआ है, इसके बीच में कुछ कमरे बन जाते हैं, कोई ऐसे बनता है, कोई ऐसे बनता है, कोई ऐसे बनता है, तो ये होता है इस तरह से बन जाते हैं, पता नहीं चलता ब्रह्म स्थान कहाँ गया। पहली बात मैं आपको बता दूं कि कोई भी भूखंड होता है, यदि उसके आगे पीछे खाली स्थान छुटा हुआ है, आगे भी है पीछे भी है, तो ब्रह्म स्थान एक नहीं होता, ब्रह्म स्थान कई होते हैं। परिभाषा के हिसाब से साइंटिफिकली ब्रह्म स्थान एक ही होता है और वो होता है बिल्डिंग का। ध्यान से सुन लो मेरी बात को, मेन जो बिल्डिंग बनी हुई है, जो कंस्ट्रक्टेड एरिया है, कंस्ट्रक्टेड एरिया का जो सेंटर बनता है that is the Brahmasthan. Sensitive Brahmasthan को कहते हैं हम लोग, मर्म भी बोल देते हैं, अति मर्म की कैटेगरी में आता है। क्या नहीं होना चाहिए वहां पर? पिलर नहीं होना चाहिए, कॉलम नहीं होना चाहिए। अगर ऊपर से बीम जा रहा है तो वो इतना सीरियस नहीं है, होना तो वो भी नहीं चाहिए, क्योंकि वजन नहीं होना चाहिए वहां पर। ब्रह्म स्थान के अंदर सबसे खतरनाक होती है सीढ़ी, किचन, टॉयलेट, गड्ढा और कोई ऊंचा ढेर या कॉलम या पिलर। अब निकालें कैसे? कहकर तो नहीं छूटते हम, बताना पड़ता है हमें कि ब्रह्म स्थान जो है होता कौन सा है। ऐसे किसी भी भूखंड में, जैसा आप देख रहे हैं अपने सामने, ऐसे किसी भी भूखंड में अगर आपको ब्रह्म स्थान निकालना है तब आप क्या करेंगे कि एक तो आप पूरे के पूरे भूखंड को इस तरह से देख लेंगे और उसके बाद इसका ब्रह्म स्थान निकाल लेंगे, एक तरीका। सेकंड तरीका इसका होता है कि आप जो है जितना आपका भूखंड है, जितना आपका भूखंड बना हुआ है उतने ही भूखंड को, जैसे मान लिया कि कंस्ट्रक्शन एरिया आपके इतना बना हुआ है, तो इतने जो जो बना हुआ हिस्सा है आपके भूखंड का, ये जो बना हुआ हिस्सा है इसका भी सेंटर निकालेंगे। बहुत बार इनका ब्रह्म स्थान एक जैसा आता है, बहुत बार ये थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है। यहां पर आपको कॉलम नहीं बनाना, ये ध्यान करना है, सीढ़ी नहीं बनानी।
टॉयलेट नहीं बनाना। अब रही बात दीवार की, साथियों दीवार अगर आप बनाना चाहें यहाँ पर तो वो इतना कोई बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं है, लेकिन जब घर के अंदर की दीवारें बनती हैं वो चार इंच की बनती हैं, सिंगल, वो नौ इंच की नहीं बनती, वो सीधी पट ईंट की नहीं बनती, वो खड़ी ईंट की बनती है। तो इतना बड़ा Vastu दोष नहीं आया करता जितना लोग बता देते हैं। इसके अलावा अगर आपको पार्टीशन बीच में अगर वुड का कर लेते हैं, लकड़ी का कर लेते हैं, या पी वी सी का करते हैं, किसी और चीज़ का ऐसी करते हैं जिसका वजन नहीं होता, जिप्सम बोर्ड का करते हैं, तो वो Vastu दोष पैदा नहीं होता, बिल्कुल भी नहीं होता अगर आपने उसमें कोई हल्का मटेरियल लगाया हुआ। हाँ, कंजेशन पैदा होता है, जो मूवमेंट है वहाँ पे, जो सर्कुलेशन ऑफ एनर्जी है वहाँ पर, वो थोड़ी सी वहाँ पर जाकर के वहाँ जाकर इकट्ठी हो जाती है, मूवमेंट अच्छा नहीं हो पाता। तो खुला रहना चाहिए ब्रह्मस्थान। आजकल की जो बिल्डिंग बायोलॉजी है, जो बिल्डिंग का जो बाईलॉज है या जो बिल्डिंग बनाने का तरीका है, हर घर के अंदर लॉबी बनती है, that is the Brahmasthan. आजकल ब्रह्मस्थान उसी को बोलते हैं। थोड़ा बहुत अगर वहाँ पे फर्नीचर रखते हैं तो कोई मुसीबत नहीं है, कोई समस्या की बात नहीं है। आगे चलते हैं, देखिए बड़ा झमेला फ्लैट फ्लोर में। अब समस्या क्या है कि हमने आपको बता दिया कि आपका जो है कोई भी भूखंड है आपके पास में, आपने उस भूखंड का निकाल लिया ब्रह्मस्थान। कोशिश करना कि वहाँ पर उसको अगर आपको भारी चीज़ ना रखे तो अच्छी बात है, कॉलम ना बनाए, लेकिन ज़रूरी होता है जो बना हुआ एरिया होता है, जितनी बिल्डिंग है, जितना बिल्टअप एरिया है, जो भवन है, जो मेन भवन आपने बनाया हुआ है, खेत आपका कितना ही बड़ा हो, प्लॉट कितना ही बड़ा हो, अंतर नहीं पड़ता, लेकिन जो आपका बना हुआ आपका भवन होता है उसका सेंटर ध्यान कर लेना। अगर आप एक तिहाई ना रख पाएँ खाली तो आप चौथा हिस्सा कर लो, पांचवा कर लो, लेकिन महा सेंसिटिव जिसको हम बोलते हैं, जब नाइन इंटू नाइन के इक्यासी ग्रिड के फार्मूले में जो सेंटर का ग्रिड बनता है, एक ग्रिड को बचा लेना, कम से कम जो है नौवां हिस्सा लंबाई का, नौवां हिस्सा चौड़ाई का महा सेंसिटिव होता है, उसमें कोई ऐसी चीज ना बनाना ज्यादा अच्छा रहेगा। आगे चलते हैं, ये देखिए एक एग्जाम्पल आ गया। मैंने आपसे कहा था कि फ्लैट और अपार्टमेंट में जाके फंस जाते हैं लोग, ये कोठी में या कोई ऐसी खाली प्लॉट हो उसमें तो ब्रह्म स्थान निकालना कितना आसान काम है। दोनों डायगोनल को बुला को मिला लो आपस में और वहां पर आपको ब्रह्म स्थान सेंटर मिल जाएगा। लेकिन फ्लैट में क्या करेंगे, फ्लैट में जो ब्रह्म स्थान आपने निकालना होता है या फ्लोर में, अभी देखिए फ्लोर का एग्जाम्पल आपके सामने आ रहा है। इस फ्लोर में क्या करना है आपने, एक छोटा सा स्टोर पीछे बना हुआ है, एक ये बड़ा कमरा बना हुआ है, ये ड्राइंग रूम होगा या जैसे भी है, एक एग्जाम्पल मैंने लिया, यहाँ पर शायद किचन बनी है, जो भी जैसे बना हुआ है। अब इसका ब्रह्म स्थान निकालना है आपने, कैसे निकालेंगे? इसका ब्रह्म स्थान निकालने का जो आसान तरीका है वो साथियों ये है कि ये इसमें आपने एक मेन एरिया ले लेना है, अंदाजे से ले लेना है कि मेन जो बिल्डिंग का एरिया बनता है साथियों, ये इसको आपने कैलकुलेट कर लेना है। इसको कैलकुलेट करके अंदाजे से देख लेना कि इसका ब्रह्म स्थान बचा हुआ है या नहीं है, क्योंकि ये जो एक्स्ट्रा जो एक्स्ट्रा जो पोर्शन होता है इसको अगर आप रिड्यूस कर देते हैं तो कोई अंतर खास नहीं पड़ता।
अगर आपका प्लॉट पूरा का पूरा है, प्लॉट का जो ब्रह्म स्थान निकालते हैं बहुत अच्छी बात है, पर वो इतना सेंसिटिव नहीं है। फ्लैट या अपार्टमेंट के केस में अब मैंने आपको क्या समझाया, मैंने आपको ये समझाया कि आपने ये करना है कि कोई भी अगर खाली प्लॉट आपको मिलता है, कोई आपको जो फ्लैट मिलता है, सॉरी, तो आपका जो फ्लैट बना हुआ होगा कहीं पर भी, वो जो फ्लैट है आपका कुछ इस तरह से हो सकता है कि कहीं पर एक कमरा आपका बना हुआ है, पीछे एक बेडरूम बना हुआ है, उसके पास में एक वॉशरूम बना हुआ है, आगे उसके बाद में लॉबी शुरू हो जाती है। लॉबी शुरू होने के बाद में एक यहाँ पर बच्चों का रूम बना हुआ है, फिर ये बच्चों का टॉयलेट बना हुआ है, इसके पास यहाँ पर आपका जो है कोई छोटा मोटा स्टोर है, इधर आपकी जो है किचन हो सकती है, ठीक है, यहाँ स्टोर हो गया, यहाँ पे टॉयलेट हो गया, ये टॉयलेट, कुछ भी नक्शा हो जाता है। एंट्री आपकी बाई चांस यहाँ से हो जाती है, ये आपकी जो है लॉबी हो जाती है, लॉबी का काम करता है, ये कमरा बन जाता है। अब क्या करेंगे ऐसे में, जैसे मैंने आपसे कहा था कि इसमें आप जो है ना, आप ये कोशिश करो कि इसके अंदर आप जो है मोटा मोटा जो है मेन सेंटर ऑफ ग्रेविटी लेने। एक बात आपको बता दूं मैं, एक्चुअल में सेंटर ऑफ ग्रेविटी तभी काम करती है जिस समय पर भूकंप आता है। जब तक भूकंप नहीं आता तब तक जो है जो ब्रह्म स्थान का जो साइंटिफिक पहलू है तब तक काम नहीं करता। जैसे भूकंप आता तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी सबसे पहले हिलती है, और ये सेंटर ऑफ ग्रेविटी हिली और अगर पूरा का पूरा पूरा अगर पूरी बिल्डिंग पूरा भवन आपका ब्रह्म स्थान में अगर आपका कॉलम खड़ा हुआ है, अगर उस पर पूरी बिल्डिंग है तो नीचे गिरने में कोई ज़्यादा देर नहीं लगेगी। फिर परिवार का उठना बैठना घूमना फिरना खाना पीना सेंटर में अगर लॉबी में नहीं होगा तो कहाँ होगा, उससे परिवार की एकता और एक रूपता भी बनी रहती है सेंटर में। अब इसको जब मोटे तरीके से वो जो साइंटिफिक तरीका है इसका निकालने का सेंटर ऑफ ग्रेविटी, वो आपको कभी अलग से बनाऊंगा, पूरी वीडियो उसी पर बनेगी कि इसका hundred percent hundred one percent accurate क्या तरीका है जिससे कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकलती है, उसमें हैंग करते हैं हम किसी भी ऐसे स्ट्रक्चर की ड्राइंग को, वो आपको समझाऊंगा मैं। बहुत टेक्निकल है, हाईली टेक्निकल है, वो आम आदमी के लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है। मैं बता रहा हूँ ये जो वीडियो है ये आम आदमी के लिए है, क्योंकि आप फंस चुके हैं पहले किसी फ्लैट या अपार्टमेंट में रहते हैं या फ्लोर में रहते हैं, बिल्डर फ्लोर में रहते हैं और समझ नहीं पा रहे कि मेरा ब्रह्मस्थान निकालूं कैसे, कहीं से बढ़ा है कहीं से घटा है, कहीं बालकनी कहीं कुछ। हाँ, इसमें हो सकता है कि यहाँ पर बालकनी भी किसी की बनी हो, यहाँ पर बालकनी हो सकती है, कहीं और हो सकती है बालकनी, कुछ भी हो सकती है। तो आपने क्या करना है, कॉमन सेंस, यहाँ कॉमन सेंस यूज करना, एक अंदाजा कर लेना आपका जो मुख्य भवन है इसका जो है एरिया कहाँ कहाँ पर हो सकता है। उदाहरण के लिए इसको जो मैंने अभी मार्क किया, ये इस भवन का मुख्य एरिया हो सकता है। देखिए मेन जो बिल्डिंग का पूरा का पूरा स्ट्रक्चर है, इसको छोड़ दिया अभी हमने, देखो ये सब छोड़ दिया, इसको छोड़ दिया हमने, बाहर निकाल दिया, इसको छोड़ दिया। ये मेन हमने जो बिल्डिंग का है जो इफेक्टिव एरिया है, जो कि मेन बिल्डिंग जिसको बोल सकते हैं हम, उसको आपने लिया और लेने के बाद जब क्रॉस इसमें बनाएंगे, इस तरह से क्रॉस बनाएंगे तो आपको इसका ब्रह्मस्थान मिल जाएगा। और आपको बता दूं एक बात, आपका घर का ब्रह्म स्थान बिल्कुल ठीक है। अगर एक आध दीवार उसमें आ रही है, सीढ़ी का एक आध स्टेप उसमें आ रहा है, मान लिया टॉयलेट की एक आध दीवार उसके अंदर आ रही है, या मान लिया आपके किसी एक आध कमरे का कोई वहां पे दीवार आ रही है, तो इतना ज्यादा परेशान होने की बात नहीं है। आप परेशान मत हो जाना कि मेरा ब्रह्म स्थान खराब हो गया, क्योंकि ब्रह्म स्थान के बारे में भ्रम फैलाने वाले और डराने वाले और आपके पसीने छुड़वाने वाले लाइन लगाकर बैठे हैं एक के बाद एक। ऐसा लगता है कि पूरा का पूरा स्टेडियम भरा पड़ा है, जिन्होंने आपको निशाना बनाना शुरू कर दिया है। अटैक करता हूं उन पर मैं, बिल्कुल अपने शब्दों से उनके ऊपर जो है पूरा प्रहार करता हूं, और लेकिन वो एक थोड़े ही हैं, रोज नए कुकर मुद्दे पैदा हो जाते हैं, एक से एक खतरनाक बातें करते हैं। मेरा जो कमेंट था, अगर मैं इसको बोर्ड पर दिखा दूं जिसने लिखा था, तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कैसी कैसी बातें लोगों ने, ऐसे नौ सिखिए वालों ने, जो कल परसों की जो यंग जनरेशन है Vastu में जो कूद कर आ गई अचानक पैसा बनाने के उद्देश्य से, कैसे कैसे शब्द यूज करते हैं। अभी वीडियो और भी बनाऊंगा मैं। एक ने बोला कि कॉर्नर प्लॉट के अंदर मृत्यु हो जाती है, एक ने बोला कि नॉर्थ फेसिंग प्लॉट होते हैं वो तीन साल में चार साल में ख़त्म हो जाते हैं, बर्बाद हो जाते हैं। एक ने बोला कि दक्षिण मुखी के अंदर यम रहता है, राक्षस रहते हैं, रावण रहता है, और पता नहीं क्या क्या बातें बोल दी। अपनी अपनी बात बोल के चल पड़ते हैं, क्योंकि उनका पर्पस होता है आपको डराना। डरना नहीं, आप आनंद भारद्वाज को आप फॉलो करते हैं साथियों। इसीलिए तो मैं आपसे कहता हूं बार बार, मेरे चैनल को आज और अभी बिना भूले हुए, गलती ना हो जाए, रह ना जाए, इसको अभी सब्सक्राइब कर लेना। ये चैनल आपकी आंखें खोलेगा, जिंदगी बदलेगा, टेंशन से बाहर निकालेगा, अंधविश्वास से आपको जो है प्रकाश की तरफ लेकर जाएगा। ये चैनल ऐसा है, डंके की चोट पर इस पर बात करते हैं और पूरे कॉन्फिडेंस से। नाम है डॉक्टर आनंद भारद्वाज। दुनिया जानती है कि जहां पर इसकी जहां इसका डिस्कोर्स चल रहा होता है, वहां पर छुटभैये जो Vastu वाले हैं वो बगले झांकना शुरू कर देते हैं। ये निकला ब्रह्मस्थान। अब आ गया बात ये कि आपके घर में आपने देखा कि वहां दीवार है, सीढ़ी है, टॉयलेट है, कुछ भी वहां पर है। आपके मन में आ रहा होगा सवाल कि सर भारद्वाज जी, मेरे घर में तो यहाँ पर सीढ़ी है, मेरा तो यहाँ पे टॉयलेट बना हुआ है, मेरा कुछ और बना हुआ है, तो क्या करना है? मैंने रेमेडी बहुत बताई है आपको, पहले बहुत बताई है, वो वीडियो विस्तार से है, लेकिन इसमें आपको दो पॉइंट बता रहा हूँ छोटे छोटे। ब्रह्म स्थान में ब्लू लाइट जला लेना, आकाश तत्व को पैदा कर देना, नीला रंग वहां पर पैदा कर देना, ब्लू पेंट भी कर सकते हैं, लाइट ब्लू, गहरा कलर नहीं करना, आकाश का जो कलर होता है। और एक वहां पर जाए ब्लू लाइट जला देना, एक तरीका। नाद पैदा कर देना वहां पर, कोई भी जिस धर्म के भी हो, किसी भी धर्म के, क्योंकि Vastu किसी एक धर्म के लिए नहीं बना, हर किसी के लिए Vastu एक समान कार्य करता है। तो आपके धर्म का जो भी नाद, नाद किसको बोलते हैं, एक लंबी जो आवाज आती है धार्मिक हमारे जो क्रियाकलापों में, जैसे ओम बोलते हैं, ओम हो गया, ठीक है। या पंजाबी के जो है जो अपने जो कल्चर होती है उसमें भी एक हेक लगती है, बोले सो, इस तरह से हर धर्म में होती है। वहाँ पर जो है कोई छोटी मोटी आपने ऐसी कोई चीज़ लगानी है, पाँच दस मिनट वहाँ पे अगर ऐसा कोई संगीत, ऐसा म्यूजिक या ऐसी ध्वनि चलाते हैं जिसको नाद कहते हैं, ये स्प्रेड करता है, फैलता है, फैलाता है, एनर्जी को बढ़ा देता है। बड़े आसान दो तरीके मैंने आपको बता दिए।
Vastu में ब्रह्म स्थान की रेमेडी करने के लिए। यूनिक होते हैं मेरे जितने भी वीडियो होते हैं। अच्छा लगा? हाँ, मुझे पता अच्छा लगा। आपके मन के बहुत सारी दुविधाएं खत्म हुई। लाइक कर देना अगर अच्छा लगा, और हाँ, शेयर करना मत भूलना सोशल मीडिया पे, ताकि दुनिया को पता चले कि ब्रह्म स्थान के बारे में कितने भ्रम फैला रखे हैं लोगों ने, और उस भ्रम को दूर किया किसने? डॉक्टर आनंद भारद्वाज ने। आज के लिए साथियों इतना ही, बहुत जल्द मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दें आप मुझे इजाज़त, नमस्कार। साथ ही आपने मेरे चैनल को करना है सब्सक्राइब। कितना आसान तरीका है, देखिए मेरे हर वीडियो के इस कोने पर आपको दिखाई देगा एक रेड कलर का बटन, उसको आपने क्लिक किया, करते ही जो मेरा वीडियो आएगा उसके ऊपर देखिए एक ब्लैक कलर से लिखा हुआ सब्सक्राइब, ये इधर भी हो सकता है और वीडियो के नीचे हो सकता है। आपने जैसे ही इसके ऊपर आपने क्लिक किया, हो गया। कितना आसान था, आज कर लो, अभी कर लो।